तो जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था, फिलहाल यहाँ पर ली गुआंग धनुष के आने के बाद माहौल काफ़ी अलग था और वांगलिंग गेस कर लेता है कि ये सॉवरिन किसी को बाहर निकालना चाहता है इनर रियल्म से, पर वो कौन है इससे भी नहीं पता था। अब आगे फिलहाल इनर रियल्म में मास्टर साउथ क्लाउड और मास्टर होंग शोंग भी बैटल अभी रोक चुके थे, क्योंकि बाकी जो कल्टीवेटर्स थे वो थोड़ा पीछे हट जाते हैं आउटर रियल्म वाले। बट वो जो रेड इंपेरियल कॉन्कुबाइन थी उसे ये नहीं समझ में आ रहा था कि ये धनुष प्रकट कैसे हुआ। लेकिन जब ये सुनती है फेंगी की बात को तो इसे और गुस्सा आता है। इसे समझ में आ जाता है कि किसी ने इसे भी यूज़ किया है। और अब ये वो जो पर्पल ड्रीम थी समन रिवर वाली, उनकी तरफ देखती है। उसके बाद ये जो रियल सीलिंग फॉर्मेशन का गैप था उस तरफ बढ़ जाती है, कोई इसे रोकता भी नहीं है। और एक एक करके कोल्ड लुकिंग बॉय और बाकी भी जो थर्ड स्टेप कल्टीवेटर्स थे वो निकल जाते हैं। अभी जो सॉवरिन का डिसाइपल था ये फिर बोलता है तो अच्छा मतलब कोई भी इस धनुष को मतलब किसी में मजाल नहीं है लेने की। फॉर्मेशन का जो गैप था सत्तर फीट ही बचा था, लेकिन तभी एक बड़ा सा पाम अचानक से प्रकट होता है जो कि थोड़े समय पहले कोलैप्स कर गया था और फॉर्मेशन को हजार फीट मतलब तोड़ देता है। और इस प्रेशर को फील करके इवन होंगशोंग वगैरह भी हैरान थे और वांगलिंग और पीछे हटता है इस प्रेशर की वजह से। होंगशोंग इस दौरान वो जो पाम था जो कि इस रियल सीलिंग फॉर्मेशन को और खोल रहा था उसकी तरफ एक अटैक करते हैं। साउथ क्लाउड भी सेम काम करते हैं। अब समन रिवर की भी जो पर्पल ड्रीम थी और एक वो ब्यूटीफुल मिडिल एज वुमेन, दोनों साथ में लूफू टायल वो भी अटैक करते हैं। और वांगलिंग के कहने पर लिंगडोंग और जाओजिन भी पीछे हटते हटते वांगलिंग भी एक पंच अटैक मार देता है। ये वही पाम अटैक था जो कि नाइन स्टार के एंशिएंट डीमन की ऑरा को एब्जॉर्ब कर लिया था। और इस समय जो नाइन स्टार का डीमन था क्लाउड सी में, वो भी नफरत की वजह से कुछ डेमोनिक ऑरा इधर फेंकता है। तो सबके मिले जुले अटैक इस पाम से टकराते हैं, लेकिन इम्पैक्ट मतलब जब दो भी अटैक कोलाइड करते हैं तो एक शॉक वेव फैलता है जिसकी वजह से इवन होंगशोंग जैसे बंदे भी ब्लड वॉमिट करने लगते हैं। लेकिन जो पाम के एक एक फिंगर थे वो टूटते जा रहे थे। वांगलिंग का पंच एक उसके फिंगर को तोड़ देता है, साथ में डेमोनिक ऑरा मिक्स थी एंशिएंट डीमन की। लेकिन फिर भी ये जो अटैक कोलैप्स कर रहा था, ये जो पाम अटैक, वो अचानक से उसके अंदर से फाइव कलर लाइट चमकता है और ये फिर से बनने लगता है। ली गुआंग बुंग को, को कुछ नहीं हुआ था, लेकिन तभी वांगलिंग और बाकियों के जो पीछे का स्पेस था वो ट्रेम्बल करता है और इनर रियल्म से फिर से वही रोर आता है जिसने एक बार सॉवरिन को भी डरा दिया था। हालांकि जो रोर था काफी दूर से आ रहा था। वांगलिंग भी पलट के देखता है और जो वांगलिंग देखता है पलट के, ये हैरान था। नौ बड़े बड़े प्लैनेट्स जो कि मानो जल रहे थे आगे बढ़ते हैं और बहुत फास्ट थे। इवन स्पेस भी ट्रेम्बल कर रहा था इस इन प्लैनेट्स के सामने और सीधा उस धनुष की तरफ बढ़ते जो कि रियल सीलिंग फॉर्मेशन के बाहर में स्पेस में था। अब ये जो पाम था ये इन बर्निंग प्लेनेट को काउंटर करने को देखता है और एक एक पाम इस प्लेनेट एक एक प्लेनेट इस पाम को पीछे करते जाते हैं और जो तीसरा प्लेनेट था जब इसे पीछे करता है तो जो पाम अटैक था वो कोलैप्स कर जाता है और पीछे से एक शैडो, एक ब्लैक शैडो वाला बंदा प्रकट होता है। ये वही सॉवरेन था जिसे Wanglin ने एंशिएंट ऑर्डर टॉम के बाहर देखा था और इस बार कुछ कहता नहीं और ये अपने हाथ को ऐसा वेव करता है, एक लाइट चमकती है और ये जो बाकी पांच प्लैनेट्स बचे थे, क्योंकि तीन तो खत्म हो गए थे, चौथे प्लेनेट पर ये अटैक करता है और ये कोलैप्स कर जाता है। चौथे प्लेनेट को तो ये कोलैप्स करवा देता है, लेकिन पांचवां, छठवां, सातवां, आठवां बाकी इसके तरफ बढ़ते हैं और एक्सप्लोड कर जाते हैं एक साथ। अब इम्पैक्ट सोचो भाई, पांच छह प्लेनेट एक साथ एक्सप्लोड करे तो ये जो ब्लैक रोब्ड शैडो था यानी कि सॉवरेन, ये भी खून की उल्टी करने लगता है। और फिर एकदम भारी आवाज में, मतलब जब आप एकदम बीमार हो कुछ वैसी आवाज में कि तुम मरे नहीं हो, उधर से भी आवाज आती है, मतलब इनर रियल्म से कि नहीं। और ये आवाज कहाँ से आती है इनर रियल्म में किसी को नहीं पता था। और नौवां प्लेनेट तो अभी बचा था, तो इस ब्लैक रोब्ड शैडो यानी अपने सॉवरेन से टकराता है। अब सॉवरेन इसे काउंटर करने के लिए जायंट वेल को प्रकट करता है जिसके अंदर एक चंद्रमा था, मतलब एक कुएं के अंदर चंद्रमा। इस बंदे का सॉवरेन का बायां तो ऐसा लग रहा था पूरा सूखा हुआ है। ये वही same technique crescent moon and the well use कर रहा था। तो फिलहाल इसका वेल वाला अटैक और वो नाइन्थ प्लेनेट एक दूसरे से टकराते हैं और प्लेनेट फाइनली कई पीसेस में बढ़ जाता है। हालांकि कुएं के अंदर जो पानी था वो भी सूख जाता है। और फिर आवाज आती कि उस समय की बात है जब मैं पूरा एकदम मारा पीटी करते हुए आउटर रियल में घुस गया था। वो पांचों मास्टर्स तुम्हारे, कोई मेरा मैच नहीं था और मैंने अच्छे खासे जॉस फिल्म चुराए थे। हम आज फिर मिले हैं और तुम अभी भी बहुत कमजोर हो। यह आवाज जो इनर रियल्म से आ रही थी बहुत डोमिनियरिंग थी, मतलब बहुत डोमिनेटिंग थी। अभी जो चंद्रमा का मार्ग बना था प्लेनेट के ऊपर वो अभी भी चमक रहा था और वहां पर एक ब्लरी फिगर प्रकट होते और राइट हैंड मूव करते स्पेस में एक शब्द लिख जाता है बैटल, जिसकी वजह से ये जो मून बन रहा था वो कोलैप्स कर जाता है। और फिर ये बोलते कि लोग बस यही जानते कि तुम्हें एक दहाड़ ने इनर रियल्म से भागने पे मजबूर किया था, लेकिन शायद लोगों को ये नहीं पता था कि अगर तुम एक कदम भी और लेते तो तुम मारे जाते। और आज भी सेम है, तुम अभी भी वही चूहे के समान हो, सर्वेंट बॉय। तुम अपने को सॉवरेन कह रहे हो और तुमने ये धनुष लिया है, ली फैमिली के अलावा कोई भी इसका ओनर बन ही नहीं सकता। अब क्योंकि तुमने इसे बाहर निकाल लिया है मुझे बाहर लाने के लिए, तो मैं इसे एक्सेप्ट कर लेता हूँ। अब फाइनली क्योंकि सॉवरेन का जो नकाब था वो फटफट गया था, तो वो मुंडी उठाता है और बोलता है Old Ghost Zhan, तुम अभी भी नहीं मरे हो। फिलहाल सॉवरेन के चेहरे पे बहुत सारी झुर्रियां थी और ये भी एंशिएंट ऑरा बाहर फेंक रहा था और इसके चेहरे पर एक आईब्रोज पर मतलब मार्क था जो कि अभी जख्म के जैसा लग रहा था। और सॉवरेन को ये little palm print servant boy बोलते हैं, Old Ghost Zhan. अब सॉवरेन यहाँ से अपने डिसाइपल को लेकर भागने लगता है। फिलहाल ये जो वेक फिगर था जिसे कि सॉवरेन Old Ghost Zhan कहता है, ये तुरंत ही आगे जाते हैं, धनुष को टच करते हैं और उनका एक्सप्रेशन बदलता है। उसमें से सेवन कलर लाइट फ्लैश करती है और ये बोलते हैं अच्छा तो सच में सेवन कलर है। अब शायद ये सेवन कलर को निकाल देते या क्या होता है पता नहीं, लेकिन धनुष पहले से और बड़ा हो जाता है। धनुष को ये पकड़ते हैं और इनर रियल्म के अंदर फेंक देते हैं और खुद भी पीछे हट जाते हैं। अब इसके ऊपर में जो पहले सेवन कलर लाइट चमक रहा था उस पर ये लिख देते हैं बैटल सात बार। लेकिन ये जो धनुष की वो प्रत्यंचा होती है, आई मीन स्ट्रिंग, वो इन वर्ड्स को काट देती है हर बार। अब इसकी बात ये अपने इसेंस ऑरा को यूज करते हैं और ये फिर से इसेंस से बैटल लिखते हैं और इस दौरान ये कुछ वर्ड बोलते हैं कि सेवन कलर डाविस्ट, मतलब तुमने सच में अटैक किया था, ये तुम्हारा तीसरा और आखिरी चांस था। फिलहाल इन्होंने जो बैटल सफेद से लिखा था वो भी उस धनुष के सामने कोलैप्स कर जाता है और वो स्ट्रिंग भी अब तक जब तक कि फॉर्मेशन बन पाता अंदर आ चुका था। सबसे क्लोज में एंशियंट लीफ से जो ट्रैप लोग थे आउटर रियल्म के वो थे और बस धनुष की प्रत्यंचा की वजह से ये सभी मारे जाते हैं और Old Ghost Zhan फिर इधर से गायब भी हो जाते हैं। शायद ये कुछ कंफर्म करने आए थे जो कि करने के बाद चले जाते हैं और धनुष की तरफ एक बार देखते भी नहीं हैं, पर जाते जाते ये बोल के जाते अगर ये धनुष किसी को ओनर मान लेता है तो ये ट्रेजर है समझ लेना, नहीं तो तुम्हें अपना लाइफ फोर्स यूज करना पड़ेगा इसे चलाने के लिए और ये बहुत कमजोर है। तब अगर ओनर मान लिया तो फिर अलग बात है। तो धनुष का जो वो तार था, स्ट्रिंग था, उसके पावर की वजह से बहुत सारे लोग मारे जा रहे थे और ये स्ट्रिंग क्योंकि धनुष से अलग हो चुका था, Old Ghost Zhan ने कर दिया था, तो धनुष को ही फॉलो कर रहा था और धनुष संयोग से वांगलिंग की तरफ बढ़ रहा था। अब ये इत्तेफाक था या नहीं पता नहीं। अब वांगलिंग भी सोचता है लेना है कि नहीं। अब वांगलिंग बोलता है ठीक है धनुष ले ही लेता हूँ। जैसे ही धनुष को पकड़ता है इसके माइंड में एक पावरफुल फोर्स एंटर करता है और ऐसा ब्लड आने लगता है। लेफ्ट आर्म आर्म से इसने पकड़ा था तो जो इसका बायां हाथ था वो पूरा खूना खून हो चुका था और इस समय जो धनुष का तार था वो इसकी तरफ अटैक करने लगता है और वांगलिंग भी इस समय काफी चीख रहा था क्योंकि ये जो तार था इसके कमर पे अटैक कर देता है और आधी बॉडी अलग हो जाती है और वांगलिंग काफी पीछे जाके गिरता है और धनुष कहीं ना कहीं वो रिजेक्शन फोर्स एमिट कर रहा था कि इसे नहीं लेने देना है, कोई भी इसे इसका ओनर बना नहीं सकता। अब क्योंकि वांगलिंग इंटेंस पेन में था और नीदर बीस्ट इससे कनेक्टेड थी, गोल्डन स्टॉर्म खाने के बाद हालांकि वो सो रही थी लेकिन अब वो जागने लगती है और वांगलिंग के बॉडी से इस समय घोस्टली लाइट बाहर निकलता है, लेकिन धीरे धीरे काफी बड़ा होने लगता है और नीदर बीस्ट अब यहाँ पर प्रकट हो जाती है और नीदर बीस्ट अपने डर को भुला करके एक दहाड़ फिर से मारती, मुंह खोलती है और इसके मुंह में से एक गोल्डन स्टॉर्म बाहर निकलता है जो इसने समय पहले खाया था। अब गोल्डन स्टॉर्म ये रियल्म सीलिंग फॉर्मेशन की तरफ बढ़ा देती है और इस समय सॉवरिन जो कि बाहर था इसे जब देखता है तो उसका एक्सप्रेशन बदल जाता है और इस समय मास्टर होंगशन और बाकी लोग जो भी कल्टीवेटर कल्टीवेटर्स थे यहाँ पर, इन्हें यहाँ से पहले मूव कराते हैं और यहाँ पर कोई नहीं था। वांगलिंग को भी ये बचाना चाहते थे पर ये जहां पर गोल्डन स्टॉर्म था वहीं पे था। अब वहां पर डिस्ट्रक्टिव पावर गोल्डन स्टॉर्म का काफी ज्यादा था। लिंगडोंग और जाओजिन भी यहाँ से निकल जाते हैं। अब गोल्डन स्टॉर्म की वजह से जो रियल सीलिंग फॉर्मेशन था वो और कोलैप्स कर जाता है और जो जेड था वो भी गायब होने लगता है और रियल सीलिंग फॉर्मेशन में मर्ज होने लगता है। तो जो जेड में वो हेवनली पनिशमेंट पैलेस वाला बंदा ट्रैप था वो छूट जाता है, लेकिन गोल्डन स्टॉर्म उसे डिवोर कर जाता है और जो भी उसके जॉस फ्लेम, ओरिजिन सोल और कुछ भी था वो गायब हो जाता है।
बाहर में भी यानी एंशिएंट स्टार सिस्टम में भी ये गोल्डन स्टॉर्म फैलता है। अटैक इतना पावरफुल था ये कि रियल्म सीलिंग फॉर्मेशन तो कोलैप्स करता ही है, आउटर रियल्म का जो बाहर का स्पेस था वो भी कोलैप्स कर जाता है, इनर रियल्म का भी सेम हाल था। और गोल्डन स्टॉर्म मतलब एक अच्छा खासा फैलने के बाद फाइनली एक्सप्लोड कर जाता है। एक्सप्लोजन की वजह से यहाँ पर ब्लैक होल बन जाता है जहाँ पर रियल्म सीलिंग फॉर्मेशन था। तो वैसे भी अब यहाँ से कोई आ जा नहीं सकता था कुछ समय के लिए तो एटलीस्ट। अब नीदर बीस्ट इस गोल्डन स्टॉर्म को बाहर फेंकने के बाद वांगलिंग को डिवोर कर जाती है धनुष के साथ और एक बीज में बदलकर गायब ही हो जाती है। अब ब्लैक होल था तो वहां से एक अलग साउंड आ रहा था जो कि धीरे धीरे इनर और आउटर रियल्म को मतलब बंद करके ही था एक तरह से। तो फिलहाल एक तरह से बैटल समाप्त हो चुका था और आउटर रियल्म को भी समझ में आ चुका था क्योंकि इस बैटल में उन्होंने अच्छा खासा सफर किया था। बहुत सारे ट्राइब के लोग तो खत्म ही हो चुके थे, एस्टीम नानजाओ भी मर चुके थे, हेवनली पनिशमेंट के जो लॉर्ड थे वो भी मर चुके थे और लाखों कल्टीवेटर्स मारे गए थे। अब सॉवरिन काउंसिल फिर से ऑर्डर देता है कि सेकंड बैटल के लिए प्रिपरेशन शुरू करो क्योंकि सभी को रिवेंज लेना था। अब कुछ ओल्ड मॉन्स्टर्स जो कि जल्दी निकलते नहीं थे, जिनके बारे में डाउ मास्टर ब्लू ड्रीम ने वांगलिंग को बताया भी था, अब वो भी क्लोजर कल्टीवेशन से बाहर आ रहे थे। आउटर रियल में एक नाम फेमस हो चुका था, lord of the sealed realm Wangling, क्योंकि सभी को पता था वांगलिंग नहीं फायर स्पैरो क्लैन के एंसेस्टर एस्टीम नानजाओ, ग्रैंड मास्टर युनलू के अवतार, और वो जहां रहती थी आइलैंड उसे भी डिस्ट्रॉय कर दिया था। तो वो कहाँ पर है अब किसी को पता नहीं था। इसी बंदे ने पॉइजन ओशियन और मॉस्किटो बीस्ट भी रिलीज किए थे, तो सबसे पहले इसी को मारना था और सबसे मेन यही था। तो वांगलिंग का फोटो बना के हर जगह बांट दिया जाता है। क्लाउड सी थोड़ा कमजोर पड़ चुका था क्योंकि इन्हीं के कल्टीवेटर्स ज्यादा थे बैटल में और मारे भी गए थे। और डीमन सेक्ट ने अपने सत्तर परसेंट कल्टीवेटर्स जहां पर पहला बैटल हुआ था वहां भेज के रखा था, क्योंकि अब भाई रियल सेलिंग फॉर्मेशन है नहीं तो स्पेशियल होल ही है ना ब्लैक होल, तो कोई भी आ सकता है, चांसेस रहते हैं। घोस्ट सेक्ट भी कुछ लोगों को भेजता है। अब गॉड सेक्ट, अब यहाँ के लीडर तो मूविंग में थे और फिलहाल ये फॉर्मेशंस वगैरह बना करके सेकंड बैटल के तैयारी में लग जाते हैं। समन रिवर वाले जो थे वो अपने कुछ ग्रुप्स को यहाँ पर छोड़ देते हैं और इसकी लीडर वो ब्यूटीफुल मिडिल एज्ड वुमेन थे। ऑल हेवन के भी कुछ लोग यहाँ पर थे, बाकी लौट जाते हैं। ब्रिलियंट वॉइड स्टार सिस्टम यानी अलायंस, क्योंकि इस बैटल में आया ही नहीं था। बैटल खत्म होने के बाद दस हजार लोगों को बस ये लोग भेज देते हैं और इन्हें एक वुमेन जो कि ब्लू ड्रेस में थी वो लीड कर रही थी और दिखने में तो काफी सुंदर थी लेकिन आंखों में एक अलग ही कोल्डनेस था। और इस समय मतलब इस बैटल के बाद युनलुओ के टेक्निक्स की वजह से होंगशान और साउथ क्लाउड बहुत परेशान हुए थे क्योंकि इन लोगों को बैटल किए हुए लंबा समय हो गया था। तो अब इन्हें समझ में आता कि तैयारी तो चालू रखना पड़ेगा। अभी जो women in white sorry blue dress वाली थी जिसे मास्टर साउथ क्लाउड ने लाया था ब्रिलियंट वॉइड स्टार सिस्टम से, ये फिलहाल यहाँ पर जो भी कल्टीवेटर्स थे उनके लीडर थी कमांडर इन चीफ थी पूरे इनर रियल्म के कल्टीवेटर्स के। और वांगलिंग का नाम तो इनर रियल्म में अब और ज़्यादा फेमस हो चुका था कि कैसे उन्होंने उस कुल्हाड़ी की मदद से मारा था।
और एक चीज कि लास्ट में lord of the sealed realm Wangling ने नीदर बीस्ट को रिलीज कर दिया था, जिसकी वजह से जो बचे कुछ लोग थे वो भी मारे गए थे। और यहाँ पर एक फॉग वर्टेक्स बन चुका था। अब जिसे विश्वास नहीं होता था, आकर के जब फॉग वर्टेक्स को देखता था, यानी जो ब्लैक होल टाइप बना था, तो उन्हें फिर विश्वास हो जाता था। वांगलिंग का नाम एक लेजेंड बन चुका था इनर रियल में, लेकिन ये लेजेंड गायब हो चुका था, किसी को नहीं पता था कहाँ है, जिंदा है मर गया। होंगशंग वगैरह भी अलग अलग स्पेल यूज किए थे ताकि वांगलिंग की लोकेशन को ढूंढ पाए, बट कुछ नहीं मिला था। नीदर बीस्ट जो कि एक बीज के समान में बदल चुकी थी, कोई उसे ढूंढ ही नहीं पा रहा था। लूफू जैसे लोग अभी भी विश्वास में थे कि वांगलिंग जिंदा होगा, जैसे ऑल एवन की जीजी फैंग, डोंगलिंग का जाइकिंग, सॉरी लिंगडोंग का जाइकिंग, यानी जो वांगलिंग का डिसाइपल्स थे उन्हें विश्वास था। शेंगहोंगू और जैन कोंगली भी यही मानते थे, क्योंकि लिंगडोंग और जाओजिन का जो स्लेव मार्क था वो अभी भी था, और अभी भी क्लाउड सी स्टार सिस्टम में बहुत सारे ये मॉस्किटो बीच थे। मूविंग में हालांकि ये काफ़ी उदास थी, पर इससे भी भरोसा था। सेटूनान दुख में कल्टीवेशन ही छोड़ देता है और मस्त पीने पाने के लिए चला जाता है, और ऐसा पीते पीते हंस रहा था आसमान की तरफ देखकर, फिर रो रहा था। तीन दिन तक पीते रहता है, तीन दिन तक हंसते रहता है, तीन दिन तक रोते रहता है, और उसके बाद ये बोलता है कि मैं अपने भाई को ढूंढने जा रहा हूँ। अब ये जब जाता है तो जाउरू भी काफ़ी दुखी थी, तो वो भी सेटूनान के साथ ही चली जाती है। लीजी और बिग हेड भी निकल जाते हैं अपने मास्टर्स को ढूंढने। मास्टर मतलब वांगले। सबसे पहले रेन सेलेस्टियल रियल्म को सेटूनान ने नहीं छोड़ा था, बल्कि थर्टीन ने छोड़ा था। जैसे उसे पता चला था वो तुरंत ही वांगलिंग के स्टैचू के साथ निकल जाता है, बट कितना भी ढूंढो वांगलिंग मिलता नहीं। सेटो भी परेशान था कि वांगलिंग तुम है कहाँ। ऑल हेवन में जीजी फेंग, जाइकिंग ये लोग यही सोच रहे थे। मूविंग में इधर गॉड सेक्ट में जो भी मैटर्स थे वो सेटल कर चुकी थी, मेडिसिन सूप पी रही थी, आसमान की तरफ देखकर सोच रही थी कि तुम कहाँ हो। और इस समय क्लाउड सी के जो फॉग वर्टेक्स के पास वो जो women in water blue dress में थी वो भी बाद में बोलती है शायद तुम्हें पता भी नहीं होगा कि मैं कौन हूँ, लेकिन तुम हो कहाँ। थर्टीन इधर भटक रहा था, बस ढूंढते रह रहा था, क्योंकि स्टैचू उसके साथ वांगलिंग का एक कनेक्शन था, वो वांगलिंग का ही और था उसके अंदर एक डीमन के साथ, इसलिए ये ढूंढने में लगातार लगा था। मॉस्किटो बीस्ट भी वांगलिंग को ढूंढ रहे थे। अब ये जो पॉइजन टॉक्सिन था इन मच्छरों के साथ मिक्स हो चुका था, तो अब ये बहुत जहरीले भी हो चुके थे। हालांकि किसी कल्टीवेटर पर अटैक नहीं करते, लेकिन झुंड में एक साथ वांगलिंग को ढूंढते रहते। और इस समय हमें ब्रिलियंट वॉइड स्टार सिस्टम को दिखाया जाता है, जिसे आप अलायंस स्टार सिस्टम भी कहते हो। यहाँ पर एक केओटिक एरिया था, चट्टान वगैरह स्पेस में तैर रहे थे, और यहाँ पर एक छोटा सा ग्रेवल को दिखाया जाता है, मतलब चट्टान जैसा उसमें होल था ऐसा समझो, और उसके अंदर एक बीज था, वो बीज ही नीदर बीज थी जो कि यहाँ पर छिपी हुई थी, क्योंकि वो जो उसने गोल्डन स्टॉर्म को बाहर फेंका था और जब ये होशो हवास में आई थी तो डर गई थी, उसके बाद छोटा होकर के फिर आके छिप गई थी। अब नीदर बीस्ट के अंदर में एक अलग ही स्पेस था, आसमान थे, तारे थे, बट लाइफ कुछ नहीं था। एक बंदा वांगलिंग ने देखा था, एक पुअर कल्टीवेटर जिसे निदर बीस्ट ने दो बार निकल लिया था। अब निदर बीस्ट के अंदर में एक सेमी वेस्टेड प्लेनेट था और वो जो कल्टीवेटर था वो यहीं पर था और यहाँ पर एक बॉडी पड़ी हुई थी और ये हैरान था कि अरे ये बॉडी मरी नहीं है, लेकिन इसकी बॉडी बड़ी होते जा रही है। मतलब वांगलिंग की बॉडी कटी हुई थी, आधे में थी ना, धीरे धीरे रिकवर कर रही थी। फिलहाल ये बंदा अपनी दाढ़ी खुजाता है और इस लाश को जो कि वांगलिंग का था उसे कई लातें भी मारता है कि तुम मेरे, मतलब मैं किंग हूँ, मेरे सामने ऐसा डेड कैसे बन सकते हो। अब कुछ रेस्पॉन्स नहीं आता है तो और किक मारता है, उसके बाद बॉडी पर कूदने लगता है, थोड़ा अच्छा लगता है इसे। फिर ये ऐसा जमीन पे लेट के आसमान की तरफ देख रहा था, क्योंकि इस जगह पे ये हजारों सालों से था और या उससे भी ऊपर। दूसरा बंदा आज तक इसने नहीं देखा था, पहली बार यहाँ पर कोई आया था और ये हेवन से विनती कर रहा था कि मेरे पास कोई भेज दो ताकि मैं जिसके साथ खेल सकूं। तो एक ब्रोकन बॉडी इसे यहाँ पर दूर में मिली थी जिसे ये उठा के यहाँ लाया था कि बोलता है चलो ठीक है मरा हुआ है, लेकिन एटलीस्ट इसकी बॉडी बड़ी तो हो रही है, क्या पता फिर ये मतलब जिंदा ही हो जाए। इस दौरान ही कुछ बड़बड़ाता भी है कि लिटिल रेड जाओ मेरे लिए कुछ रेन शेल्टर जेड लेके आओ क्योंकि आज बारिश होने वाली है, ली फैमिली से कुछ और मांग के लाओ, मतलब ऐसी चीज़ें ये बड़बड़ाते रहता था। इस किंग को कुछ और चाहिए, नहीं तो मैं बिग ब्रदर से बोलूंगा कि वो इस चीज़ को चुरा के लाए। फिर ये किसी और को बोलता है लिटिल गोई जाओ मेरे बड़े भाई को बुला के लाओ, नहीं तो मैं फिर खुद उस चीज़ को चुराने जाऊंगा। अब ये सब बोलने के बाद ये चैन की सांस लेता है। अगर शायद ये ऐसा बोल नहीं हो रहा था रहा होता तो कब का शायद पागल भी हो गया होता। फिर से ये वांगलिंग के लाश की तरफ देखता है कि तुम मुझे डरा रहे हो, देखो फिर मैं तुम्हें क्या करके दिखाता हूँ। और ये दाड़ मारता है और बहुत सारे स्पेल्स बना के वांगलिंग के बॉडी पर अटैक करने लगता है और लगातार कई दिनों तक अटैक करता है। और अगर कोई देख ले जो ये स्पेल्स यूज कर रहा है, अगर थर्ड स्टेप कल्टीवेटर भी, तो उसकी फट जाए। अब ये पाम प्रिंट अटैक बनाता है, लेकिन पाम प्रिंट अटैक बॉडी तक पहुंच ही नहीं पाती है। लेकिन उसमें एक अलग पावर था, ये वॉर स्पिरिट प्रिंट ही था लेकिन बहुत ज्यादा ऑथेंटिक था, मतलब प्योर फॉर्म में। मतलब जो lord of the sealed realm ने वो वॉर स्पिरिट छोड़ा था उससे भी बेहतरीन था। फिर ये एक टेक्निक यूज करता है रियल बर्निंग अम्ब्रेला और वांगलिंग पर अटैक करता है, लेकिन फिर भी ये भी गायब हो जाता है। हालांकि इसका अम्ब्रेला ज्यादा पावरफुल था। फिर ये ओल्ड मैन ली गुआंग का नाम लेता है। हालांकि इसके हाथ में धनुष नहीं था लेकिन ये धनुष पकड़ के था, ऐसा वो पोस्चर बनाता है और वांगलिंग की तरफ बढ़ाता है, मतलब ये पूरा एक्टिंग ही कर रहा था। फिर ये बोलता है सेवन कलर लिटिल गर्ल, तुम्हारे हस्बैंड ने, हस्बैंड को मेरे बड़े भाई ने भगा दिया, तो तुम्हें मुझे अब फॉलो करना चाहिए। तुम्हें पता है वैसे भी मैं भी वैसे भी सेवन कलर स्पेल्स यूज कर सकता हूँ। और ये मैडमैन, इसके मैडमैन ही हम कहेंगे, इसके हाथों में सेवन कलर लाइट फ्लैश होती है जो कि एक सेवन कलर व्हील में बदल जाती है। समय बीतता है, मतलब ये अपनी टाइम पास करते रहता है वांगलिंग के बॉडी के आसपास और कुछ बकवासें करते रहता है। और इसके स्पेल्स स्ट्रांग हो रहे थे और ये काफी खुश था अपने स्पेल्स को देखकर। अब बोलता है अब स्ट्रेंथ को फिर से चेक करना चाहिए। वांगलिंग के बॉडी के पास जाता है जहां पर एक धनुष भी पड़ा हुआ था वांगलिंग के हाथों में, हालांकि धनुष टूटा हुआ था। अब मैडमैन इस धनुष को निकालने को दिखता है, जबरदस्ती खींच रहा था और ये वांगलिंग को बोलता है यार ये एंशिएंट नेशन का बंदा, इसके पास ली गुआंग की धनुष क्या कर रही है, मरने के बाद भी इतना स्ट्रांग है ये एंशिएंट नेशन, ऐसा मैंने क्यों कहा। ये खुद अपने शब्दों पर चौंक जाता है और सोचता है यार एंशिएंट नेशन, यस फैमिलियर लग रहा है और नफरत वाली भावना है मेरे अंदर इस एंशिएंट नेशन का नाम याद कर कर, बट इसे कुछ याद नहीं आता है। फिलहाल ये अपने बाल खुजाता है, थोड़ा सा राइट हैंड एक उंगली को काटता है और जो ब्लड था वांगलिंग के मुंह पर लगा देता है कि जल्दी जल्दी पियो, तुम्हारी बॉडी जल्दी ग्रो करेगी ताकि तुम मेरे साथ खेल पाओ। और ऐसा नहीं कि आज ये पहली बार इसे ब्लड पिला रहा था, जब से इसने वांगलिंग की बॉडी को ढूंढा था हर एक दिन थोड़ा बहुत ब्लड पिलाता था और बोलता था कि इस किंग का ब्लड बहुत ही कीमती है। ली फैमिली की जो लड़की थी वो तो मुझसे मांगती थी भी कि आप मुझे एक बूंद दे दो। एक और था कोई तो, लेकिन कौन था? लिटिल रेड कौन था वो? नहीं, वो शायद किसी सेक्ट की सेंटिस्ट थी जिसे मैंने किडनैप किया था। मैंने उसे भी अपना ब्लड दिया था। मुझे लगा कि वो बहुत वीक है, मतलब ए, मेरा एक बूंद ब्लड डाओ सेज से भी ज़्यादा कीमती है। फिर ये याद करते यार खाना नहीं है कुछ खाने को, लिटिल रेड जाओ चीमू फैमिली से कुछ फ्रूट्स लेके आओ। मतलब इसका चलते रहता था। फिलहाल ये उतना नोटिस नहीं करता है जो लाश थी वांगलिंग की वो रिकवर कर रही थी, लेकिन इसके ब्लड को एब्सॉर्ब करने के बाद रिकवरी रेट स्लो हो जाता है, इंजरीज और ज़्यादा वर्स होने लगती है, उल्टा होने लगता है, क्योंकि एक पावर था जो इस बंदे के ब्लड को रिजेक्ट कर रहा था, मतलब दोनों एक साथ एग्जिस्ट नहीं करने चाहिए। लेकिन रिजेक्शन के दौरान भी थोड़ा थोड़ा वो फ्यूजन हो रहा था, दोनों ब्लड मिक्स हो रहे थे। लास्ट तो वांगलिंग था ही, क्योंकि वांगलिंग के अंदर एंशिएंट ऑर्डर का ब्लड है और एंशिएंट ऑर्डर का ब्लड सेलेस्टियल ब्लड के साथ मिक्स नहीं हो सकता, तो दोनों एक दूसरे से बैटल कर रहे थे वांगलिंग की बॉडी के अंदर, लाइफ और डेथ बैटल चल रहा था। और इस बैटल की वजह से वांगलिंग का जो ब्लड लाइन था वो चेंज हो रहा था मॉर्टल से ट्रू सेलेस्टियल की तरफ। ली गुआंग धनुष आज तक इसने किसी ओनर को सेलेक्ट ही नहीं किया अपने पहले ओनर के मरने के बाद। Old Ghost Zhan भी नहीं सोच सकते थे कि अब इसको कोई ओनर मिलेगा, क्योंकि वांगलिंग के ब्लड लाइन में चेंज हो रहा था, तो अब ली गुआंग धनुष में भी चेंजेस होते हैं। अगर Old Ghost Zhan देखते तो उन्हें विश्वास नहीं होता, क्योंकि धनुष की प्रत्यंचा टूट चुकी थी, आपको याद ही होगा, जो कि वांगलिंग की बॉडी के अंदर थी, उसी ने उसी तार ने वांगलिंग की बॉडी को दो भागों में बांटा था, तो उसकी वजह से यह बनना शुरू हो जाता है। धनुष काफी एक्साइटेड था, मतलब इसे अपना नया मास्टर मानो मिल चुका हो, क्योंकि वांगलिंग का ब्लड लाइन बहुत ज्यादा प्योर था प्रीवियस मास्टर से भी, जो इसके पहले मास्टर रहे होंगे। और उधर वो मैडमैन अपने आसमान की तरफ देखकर बकवास चालू रखता कि यार बारिश हो रही है, लिटिल रेड पहले चलो आओ मेरे कंधों को मसाज करो और मेरे बिग ब्रदर को जाके बोलो कि मैं थक चुका हूँ, मैं कल्टीवेट नहीं करूँगा, मैं थोड़ा खेलने जा रहा हूँ और मुझे ढूंढने ना आए, और जब मैं खेल लूँगा ठीक ठाक तो खुद वापस आ जाऊँगा, और अगर वो मुझे ज़बरदस्ती ढूंढते तो मैं उनके साथ अपने रिलेशंस तोड़ दूंगा। इधर वांगलिंग का एंशिएंट गॉड पावर जब भी हीलिंग के लिए जाता था तो ये जो अभी वाला ब्लड था मैडमैन का, वो उसे ब्लॉक कर देता था, तो वांगलिंग की इंजरीज खराब होते जाती है। वांगलिंग हालांकि बेहोश था, लेकिन समय के साथ धीरे धीरे इसका होश आ रहा था, तो पेन इसको फील हो रहा था और वांगलिंग इस ब्लड को फील करता है जिसमें अलग पावर था। ब्लड इतना प्योर था कि वो जो एंशिएंट ऑर्डर टॉम में जो भी सेलेस्टियल्स अटैक कर रहे थे, जो इसने देखा था ये मुंह पर, उनसे भी ज़्यादा प्योर। और ये ब्लड धीरे धीरे इसके हड्डियों के साथ मिक्स हो रहा था ब्लड के साथ, क्योंकि बोन मैरो से तो ब्लड बनता है, क्योंकि ब्लड लाइन भी बोन मैरो में ही होती है, यानी अगर आप बोन मैरो को बदल दोगे तो ब्लड लाइन बदल जाएगी। तो वही हो रहा था वांगलिंग के साथ, वो ब्लड धीरे धीरे इसके बोन मैरो को बदलते जा रहा था, यानी कि वांगलिंग का ब्लड लाइन भी प्योर होगा उस मैडमैन के जैसा, नोबेल प्योर।
अब समय के साथ वांगलिंग की बॉडी में चेंजेस हो रहे थे, ये एक सेलेस्टियल बन रहा था और वांगलिंग वो जो स्पेल्स थे, वो जो मैडमैन यूज कर रहे थे, ये देखते रहता है क्योंकि वो हमेशा ऐसा एक्टिंग करते रहता था वो मैडमैन। लेकिन वांगलिंग इतने पेन में था कि उस बंदे का सही पहचान ये अभी तक कर नहीं पाया था। पेन एंशिएंट ऑर्डर ट्रायल से भी ज्यादा था, आंखें भी नहीं खोल पा रहा था, बॉडी मूव भी नहीं कर पा रहा था। और इसका ओरिजिन सोल, सोल को इस ब्लड ने ब्लॉक करके रखा था, लेकिन लीगवांग धनुष कुछ वार्मथ इसे प्रोवाइड कर रहा था तो इसे थोड़ा अच्छा लगता है। इधर मैडमैन कुछ बोल रहा था कि मेरा ब्लड बहुत ही बहुत ही, फिर इसे याद आता है कि एक लिटिल विच थी, मतलब गाली मारता है फे फे करके, उसने मेरे से कुछ तो लिया था, फिर इसे याद नहीं आता है। फिलहाल ये वांगलिंग को थोड़ा और ब्लड देता है, लेकिन फिर इसे याद आता है कि नहीं, मेरे बड़े भाई ने मना किया था कि मैं ये ब्लड ऐसे किसी को नहीं दे सकता, मेरे भाई ने कहा था कि एक बूंद भी हमारा ब्लड, फिर इसे याद नहीं आता है। और फिर ये याद करता है लिटिल रेड को कि इतने हजारों साल हो गए, तुम अभी तक मुझसे मिलने नहीं आई लिटिल रेड, मुझे बाहर आने दो, फिर मैं तुम्हें बताता हूँ। अब इससे भी गुस्सा आता है बहुत दिनों बाद कि यार ये वांगलिंग रिकवर नहीं कर रहा है, कुछ वैसा हो चुका था जैसा इसने वांगलिंग को ढूंढा था पहली बार कि यार इसकी बॉडी क्यों नहीं मतलब बड़ी हो रही है, रिकवर हो रही है, अगर मैं तुम्हारे जैसा होता तो कब का रिकवर कर चुका होता। तो इस मैडमैन को और गुस्सा आता है और कई बार वांगलिंग को किक मारता है, फिर वांगलिंग की बॉडी पर कूदने लगता है और फिर ये बोलता है कि मेरे बिग ब्रदर ने तो बोला था कि हमारा ब्लड किसी को भी हील कर सकता है इस दुनिया में, मैंने तुम्हें इतना ब्लड दे दिया। फिर ये कुछ तो सोचता है और अपने चेस्ट पर एक मार्क बनाता है, एक स्ट्रेंज मार्क, और इसका चेहरा मैडमैन का लाल हो जाता है। ये थोड़े ब्लड और निकालता है और वांगलिंग के बॉडी पर डालता है और बोलता है कि किंग के पास बहुत ब्लड है, रिकवर करो ताकि तुम किंग के साथ खेल सको। ये जो ब्लड था वो अलग था जो अभी तक ये दे रहा था, ये ब्लड गोल्डन था, इसमें प्योर एनर्जी थी और जैसे ये वांगलिंग की बॉडी पर पड़ता है वांगलिंग ट्रेम्बल करता है और इसके जो भी रोम छिद्र थे इस ब्लड को एब्जॉर्ब करने लगते हैं। लेकिन अब ये ब्लड जो वांगलिंग का एंशिएंट गॉड पावर था उससे फिर से और ज्यादा बैटल करने लगता। फिलहाल इसमें से जो कुछ ब्लड था वो तो इसके बोन मैरो से फ्यूज हो जाता, लेकिन मैडमैन का गुस्सा और बढ़ जाता है कि अरे अभी भी फर्क नहीं पड़ रहा है, तुम तुम। फिर ये बोलता है ठीक है वेट करो, फिर से खड़ा होता है, वांगलिंग के करीब आता है। इसे विश्वास नहीं हो रहा था कि वांगलिंग की बॉडी ग्रो नहीं कर रही है। एक बार फिर से ये अपने चेस्ट पे मारता है और तीन बार मारता है, तीन बार खून के उल्टे करता है, लेकिन ये भी काफी वीक हो जाता है और अपने टोंग से एक ब्लड एरो वांगलिंग पर मारता है। ब्लड इसका लाइफ एसेंस था जो कि इसके ब्लड से और ज्यादा पावरफुल था। फिर ये बेहोश हो जाता है क्योंकि इसने ब्लड अच्छा खासा यूज कर लिया था और बेहोशी में भी बोल रहा था कि मेरा ब्लड बहुत कीमती है, शायद मैंने ज्यादा ही यूज कर लिया। लिटिल रेड जल्दी आओ, मसाज करो मेरा। वांगलिंग का बॉडी अब पूरे ब्लड से सना हुआ था, ये जो ब्लड गिरा था इसके ऊपर, और धीरे धीरे इसके पोर्स उसे एब्जॉर्ब कर रहे थे। खास करके ये जो लाइफ एसेंस ब्लड था ये अलग प्रेशर दे रहा था वांगलिंग की बॉडी पर और इस समय वांगलिंग का एंशिएंट ऑर्डर पावर भी कोलैप्स कर जा रहा था, सप्रेस हो रहा था और ये ब्लड भी बोन मैरो में मिक्स होता है। और अब वांगलिंग की बॉडी नया ब्लड खुद बनाने लगी थी, ये वाला। और इस समय इसका जो नाइन कलर्ड फायर था लेफ्ट आई में वो और ब्राइटली चमकता है। पहले इसका फायर कोलैप्स करता है, फिर उसके अंदर एक गोल्डन फायर प्रकट होता है। इसमें मानो डाओ ऑफ द हेवेंस था, लेकिन ये डाओ फायर नहीं था। राइट आई में भी चेंजेस आते हैं उस ब्लड की वजह से, थंडर कोलैप्स कर जाता है। नौ प्रकार के थंडर कोलैप्स कर चुके थे, लेकिन अब उसकी जगह एक गोल्डन थंडर प्रकट होता है इसके राइट आई में, मतलब पूरा गोल्ड।
हालांकि गोल्ड अभी पूरा एकदम डार्क गोल्ड नहीं था, लाइट गोल्ड था, लेकिन ये काफ़ी था जिन्हें गोल्ड कलर के बारे में पता होता है। गोल्ड जो होता है वो कलर ऑफ सेलेस्टियल्स होता है, रियल सेलेस्टियल्स का। गोल्डन फायर लेफ्ट आई में और गोल्डन थंडर राइट आई में। अगर वांगलिंग बस आंखें खोल दे तो लोगों की फट जाए। तो फिलहाल स्टोरी यही समाप्त करते हैं, मिलते हैं फिर कल एक नए Video के साथ।